नमस्ते, स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बनाएंगे movie ticket booking UI using HTML, CSS and JavaScript. तो आप देख सकते हैं हमारे पास ये इंटरफेस है। ऊपर सबसे हमारे पास मूवी का नेम शो हो रहा है और यहाँ पे हमें शो हो रहा है कि कौन सी टिकट्स अवेलेबल हैं, कौन सी बुकड हैं एंड कौन सी सिलेक्टेड हैं। नीचे हमारे पास ये रही बुकड, अगर हम कोई सिलेक्ट करें तो वो हमारे पास होगी selected seats mean selected tickets. यहाँ पे हम डे सेलेक्ट कर सकते हैं, सैटरडे, संडे, मंडे, और नीचे हम टाइम को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और जितनी टिकट्स हम बुक करेंगे वो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टू टिकट्स एंड नीचे आ गया हमारा प्राइस फोर हंड्रेड। अगर हम और टिकट सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे प्राइस चेंज हो जाएगा। तो इस movie ticket booking UI को हम बनाएंगे इस वीडियो में एंड इसका कंप्लीट कोड आपको इस गिटहब रेपो में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इसके साथ शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। हम आ चुके हैं अपने वी एस कोड में और यहाँ पे मैंने फोल्डर ओपन करके है movie ticket booking UI. Start करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बना लेंगे index dot H T M L, C S S के लिए बना लेंगे styles dot C S S and JavaScript के लिए बना लेंगे script dot J S. Index dot H T M L चलते हैं, यहाँ पे अपना बॉइलरप्लेट कोड ले आएंगे। टाइटल में हम कर देंगे movie ticket booking and अपने स्टाइल्स को लिंक कर लेंगे link styles dot C S S and अपनी JavaScript को भी लिंक कर लेंगे स्क्रिप्ट एंड यहाँ पे हम सोर्स दे देंगे script dot J S and यहाँ पे लिख देंगे डेफर। तो डेफर से हमारे पास क्या होगा कि हमारी स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट होगी हमारी कंप्लीट HTML document parse होने के बाद। अब बॉडी में चलते हैं और यहाँ पे अभी के लिए लिख लेते हैं मूवी, सेव करते हैं एंड हम गो लाइव पे क्लिक करेंगे और हमारी वेबसाइट यहाँ पे लाइव हो जाएगी। तो ये हमने किया लाइव सर्वर एक्सटेंशन को यूज़ करके, तो आप भी इसे इंस्टॉल कर सकते हैं एंड यूज़ कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने इंडेक्स डॉट HTML में। सबसे पहले हम यहाँ पे एक डिव ले लेंगे जिसको हम क्लास दे देंगे मेन। अब इसको हम स्टाइलिंग देते हैं, स्टाइल्स में चलते हैं और यहाँ पे सबसे पहले ऑल एलिमेंट सेलेक्ट कर लेंगे, मार्जिन कर देंगे ज़ीरो, पैडिंग कर देंगे ज़ीरो, बॉक्स साइजिंग कर देंगे border box and font family कर देंगे सैंस सेरिफ। अब हमारा मेन डिव आ गया, तो मेन को स्टाइलिंग देते हैं, हाइट कर देंगे हंड्रेड वी एच, डिस्प्ले कर देंगे फ्लेक्स, अलाइन आइटम्स कर देंगे सेंटर एंड जस्टिफाई कंटेंट कर देंगे सेंटर, ताकि जो भी हम अब मेन में डालेंगे वो अब सेंटर ऑफ द स्क्रीन आए। अब इसको देते हैं background linear gradient to.
राइट कॉमा एंड यहाँ पे हम कलर कोड दे देंगे six six C two F F and two nine eight zero B nine. Save करते हैं तो आप देखेंगे हमारा कलर यहाँ पे शो हो रहा है। अब चलते हैं अपने HTML में। अब इस मेन के अंदर हम एक डिव बनाएंगे जिसको हम क्लास देते हैं टिकट्स। अब इस टिकट्स के अंदर एक और डिव जिसको हम क्लास देते हैं टिकट सिलेक्टर। इसके अंदर टिकट सिलेक्टर के अंदर हमारा टाइटल आएगा मूवी का। तो यहाँ पे हम एक डिव ले लेंगे जिसको हम क्लास देंगे टाइटल एंड मूवी का नाम लिख लेते हैं ट्वेल्थ फेल। सेव करते हैं तो आप देखेंगे ट्वेल्थ फेल हमारे पास सेंटर में आ रहा है। अब इनको देते हैं styling, styles dot C S S में चलते हैं। अब मेन के अंदर है हमारा टिकट्स डिव, तो इसको स्टाइलिंग देते हैं डॉट टिकट्स। इसको हम विड्थ दे देंगे 550 पिक्सल, हाइट कर देंगे फिट कंटेंट, बॉर्डर रेडियस दे देंगे 8 पिक्सल, पैडिंग दे देंगे 16 पिक्सल, बैकग्राउंड कर देंगे वाइट एंड बॉक्स शेडो भी दे देंगे box shadow 0 pixel, 25 pixel, 50 pixel, minus twelve pixel and R G B A zero comma zero comma zero comma zero point two five. Save करते हैं तो आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पे ये बॉक्स आ गया एंड इस पे बॉक्स शेडो भी आ गई। अब ट्वेल्थ फेल हमारे पास लेफ्ट साइड को आ गया, हमें इसे भी सेंटर करना है तो उसके लिए हमें स्टाइलिंग देनी पड़ेगी अपने टिकट सेलेक्टर डिव को। तो यहाँ पे हम आएंगे, यहाँ पे ले लेंगे टिकट सेलेक्टर, इसको हम बैकग्राउंड दे देंगे R G B A, R G B two forty three, two forty three, two forty three and इसको कर देंगे डिस्प्ले फ्लेक्स, अलाइन आइटम्स कर देंगे सेंटर, फ्लेक्स डायरेक्शन कर देंगे कॉलम, ताकि हम जो भी अब इसके नीचे ऐड करेंगे टाइटल के नीचे वो हमारे पास एक के नीचे एक आता रहे। एंड पैडिंग दे देंगे 16 पिक्सल, बॉर्डर रेडियस कर देंगे 8 पिक्सल। सेव करते हैं तो आप देखेंगे हमारे पास जो टिकट सेलेक्टेड डिव है उस पर बैकग्राउंड लग गया एंड हमारा ट्वेल्थ फेल सेंटर में आ चुका है। अब हमारे पास हमारा टाइटल है तो टाइटल का फॉन्ट साइज चेंज कर देते हैं, डॉट टाइटल फॉन्ट साइज़ कर देंगे इसका 24 पिक्सल एंड फॉन्ट वेट कर देंगे 600 एंड मार्जिन बॉटम कर देंगे 30 पिक्सल। सेव करते हैं तो आप यहाँ पे देखेंगे ट्वेल्थ फेल का हमारे पास फॉन्ट साइज चेंज हो गया और नीचे हमारे पास मार्जिन बॉटम भी आ रहा है। अब चलते हैं अपने इंडेक्स डॉट HTML में। अब टाइटल के बाद हमारे पास आएंगी हमारी सीट्स, तो यहाँ पे एक डिव बनाते हैं जिसको हम क्लास दे देंगे सीट्स। अब इस डिव के अंदर सबसे पहले हमारे पास सीट्स के ऊपर हमारा स्टेटस आता है कि कौन सी सीट्स अवेलेबल होंगी, कौन सी बुकड होंगी, कौन सी सिलेक्टेड होंगी। तो उसके लिए भी यहाँ पे अब एक डिव बना लेंगे स्टेटस एंड इसके अंदर रख देंगे अपनी आइटम्स जैसे अवेलेबल, बुकड एंड सिलेक्टेड। तो यहाँ पे हम एक डिव लेंगे जिसको हम क्लास दे देंगे आइटम एंड इस, इसमें ले लेते हैं टेक्स्ट अवेलेबल। ऐसे ही हम दो और लेंगे, कॉपी करते हैं, पेस्ट एंड पेस्ट। अवेलेबल के बाद हम यहाँ पे दिखाएंगे कि बुकड कौन से वाली होंगी एंड लास्ट में सिलेक्टेड कौन सी वाली होंगी। तो हम एक बॉक्स दिखाएंगे साथ में जिसमें कलर होगा कि कौन सी अवेलेबल है, बुकड का कलर होगा, कौन सी बुकड है एंड आपने कौन सी सिलेक्ट की है। सेव करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल, बुकड एंड सिलेक्टेड आ चुका है। अब चलते हैं अपने स्टाइल्स में और इनको स्टाइलिंग देते हैं। तो सबसे पहले हमारा डिव है सीट्स, तो इसको स्टाइल देते हैं सीट्स। इसको हम विड्थ दे देंगे 100%, डिस्प्ले कर देंगे फ्लेक्स, अलाइन आइटम्स कर देंगे सेंटर, जस्टिफाई कंटेंट कर देंगे सेंटर, फ्लेक्स डायरेक्शन कर देंगे कॉलम, पोजीशन कर देंगे रिलेटिव। अब सीट्स में हमारा स्टेटस आता है, सेव कर लेते हैं एंड स्टेटस को स्टाइल देते हैं डॉट स्टेटस। इसको हम विड्थ दे देंगे 100%, डिस्प्ले कर देंगे फ्लेक्स, अलाइन आइटम्स कर देंगे सेंटर एंड जस्टिफाई कंटेंट कर देंगे स्पेस इवनली, ताकि इन तीनों में स्पेस इवनली डिवाइड हो जाए। सेव करते हैं तो आप देखेंगे अवेलेबल आ रहा है, फिर स्पेस बुकड एंड सिलेक्टेड, तो ये विड्थ 100% में आ रहा है और इनमें स्पेस इवनली डिवाइड हो गया है। अब स्टेटस के अंदर आती है हमारी आइटम, तो आइटम को देते हैं स्टाइलिंग। यहाँ पे आएंगे डॉट आइटम, फॉन्ट साइज कर देते हैं 14 पिक्सल, पोजीशन कर देंगे रिलेटिव। सेव करते हैं तो इनका फॉन्ट साइज 14 पिक्सल हो गया। अब हमें इनके साथ में बॉक्सेस लगाने हैं एंड इनका कलर दिखाना है, जिससे हमें पता चलेगा कि कौन सी कलर की सीट्स अवेलेबल हैं, कौन सी कलर की बुकड है एंड कौन से कलर की सिलेक्टेड है। तो उसके लिए हम यहाँ पे ले लेंगे डॉट आइटम बिफोर और इसके अंदर कंटेंट ले लेंगे एम्प्टी स्ट्रिंग, पोजीशन कर देंगे एब्सोल्यूट, टॉप कर देंगे फिफ्टी परसेंट, लेफ़्ट कर देंगे माइनस फोर्टीन पिक्सल, ट्रांसफॉर्म कर देंगे translate zero comma fifty percent minus fifty percent and इसकी विड्थ को कर देंगे टेन पिक्सल एंड हाइट को भी कर देंगे टेन पिक्सल। बैकग्राउंड कर देंगे R G B two fifty five, two fifty five, two fifty five and outline कर देंगे one pixel solid R G B one twenty, one twenty and one twenty. Last में बॉर्डर रेडियस लगा देंगे वन पिक्सल। सेव करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे हमारे पास बॉक्स आ गया है और ये अवेलेबल के लिए सही है क्योंकि ये एम्प्टी है। बाकी बुकड और सिलेक्टेड का हमें कलर सेट करना पड़ेगा, तो उसके लिए यहाँ पे हम ले लेंगे dot item nth child to का बिफोर। इसका हम कलर सेट कर देंगे background, background R G B one eighty, one eighty and one eighty and outline कर देंगे नन। सेव करते हैं तो हमारे पास बुकड का कलर सेट हो चुका है। अब लास्ट में हमारे पास रहा सिलेक्टेड, तो सिलेक्टेड के लिए यहाँ पे ले लेंगे dot item nth child three, इसका बिफोर एंड इसका बैकग्राउंड कर देंगे हम four seven A three F F. इसके बाद आउटलाइन कर देंगे इसकी नन। सेव करते हैं तो आप देखें हमारे पास सिलेक्टेड का कलर भी आ चुका है। अब ये हमारे पास सेट हो चुका है। अवेलेबल की सीट्स ऐसे होंगी, बुकड की कलर ऐसे होगा एंड सिलेक्टेड का कलर ऐसे होगा। अब हमें लगानी है इसके बाद अपनी सीट्स। तो चलते हैं अपने इंडेक्स डॉट HTML में। स्टेटस के डिव के बाद यहाँ पे एक डिव ले लेंगे जिसको हम क्लास दे देंगे ऑल सीट्स। इसके अंदर हम एक इनपुट ले लेंगे, टाइप कर देंगे चेक बॉक्स, नेम दे देंगे टिकट्स एंड आईडी दे देंगे एस वन। इसके बाद लेबल ले लेंगे, लेबल फोर होगा एस वन, एंड इसकी क्लास कर देंगे सीट एंड बुक्ड। तो सीट हमारी सिंपल सीट होगी एंड बुक्ड क्लास उन पे होगी जो हमारी सीट्स बुक्ड होगी। अब हमने दोनों क्लासेस इस पे ही लगा दी हैं। सेव करते हैं तो आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पे इनपुट चेक बॉक्स दिखाई दे रहा है। लेबल एम्प्टी है बट हमें लेबल ही दिखाई देगा क्योंकि हमें लेबल को कन्वर्ट कर देंगे एक स्क्वायर में या एक बॉक्स में या एक सीट में। अभी आप देखेंगे हमारे पास एक ही इनपुट चेक बॉक्स दिखाई दे रहा है, मीन्स एक ही सीट दिखाई दे रही है। तो अब हमें मल्टीपल सीट चाहिए तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे JavaScript का। तो चलते हैं अपनी JavaScript में। यहाँ पे हम ले लेंगे let seats equal to document dot query selector और यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे ऑल सीट्स। अब यहाँ पे हम एक फॉर लूप लगाएंगे, for let I equal to 0, I less than 59, I plus plus। इसके अंदर चलते हैं और यहाँ पे हम ले लेंगे let random integer equal to math dot floor, इसके अंदर math dot random multiply by 2। तो यहाँ पे हमारे पास रैंड इंट में 0 या 1 आ जाएगा, उसके अकॉर्डिंग हम अपने बुक्ड को सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे ले लेंगे let booked equal to rand int equal equal to 1। अगर ये 1 की इक्वल है तो हम सीट को सेट कर देंगे बुक्ड, नहीं तो कर देंगे एम्प्टी। तो अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, रैंड इंट में वैल्यू ले रहे हैं रैंडमली 0 या 1, एंड यहाँ पे नीचे चेक कर रहे हैं रैंड इंट की वैल्यू 1 के इक्वल है या नहीं। अगर ये 1 के इक्वल है तो हम बुक्ड में स्टोर करवा रहे हैं बुक्ड, एंड ये अगर 1 के इक्वल नहीं है तो इसमें स्टोर करवा रहे हैं एम्प्टी स्ट्रिंग। तो बुक्ड में या तो हमारे पास होगा बुक्ड या होगी एम्प्टी स्ट्रिंग, एंड ये बुक्ड को हम ले लेंगे as in class and add कर देंगे अपनी लेबल की क्लास में। अगर ये बुक्ड हुआ बुक्ड तो हमारी सीट में आ जाएगी बुक्ड में, अगर ये हुई एम्प्टी स्ट्रिंग तो हमारी सीट आ जाएगी अवेलेबल में। अब लगाते हैं अपनी सीट्स, तो यहाँ पे ले लेंगे seats dot insert adjacent H T M L before end. अब यहाँ पे हम ले लेंगे अपना इनपुट, टाइप कर देंगे चेक बॉक्स, नेम कर देंगे टिकट्स एंड यहाँ पे ले लेंगे आईडी एस एंड ऐड कर देंगे अपना वेरिएबल आई प्लस टू। तो यहाँ पे हमने आई प्लस टू क्यों लिया, क्योंकि हमारे पास हमारे HTML में S one I D set है एंड हमें स्टार्ट करनी है I D S two से एंड यहाँ पे हमारे पास वेरिएबल आई हो रहा है स्टार्ट ज़ीरो से, तो इसको कम कर दिया हमने आई प्लस टू। तो अब यहाँ पे स्टार्ट हुई हमारी I D S two से। अब इस इनपुट को हम कर देते हैं क्लोज और यहाँ पे लेते हैं लेबल, लेबल फोर और यहाँ पे भी सेम एस के साथ आई प्लस टू। इसको हम क्लास दे देंगे सीट एंड साथ में बुक्ड एंड इस लेबल को कर देते हैं क्लोज लेबल। अब यहाँ पे हमने सेट किया है बुक्ड, तो यहाँ पे अगर बुक्ड हुआ एम्प्टी तो हमारे पास सिर्फ क्लास होगी सीट। अगर बुक्ड में हुई यहाँ पर बुक्ड तो हमारे पास सीट के साथ क्लास लग जाएगी बुक्ड। तो अब ये हमारे पास कंप्लीट हो चुका है। अगर मैं यहाँ पे सेव करूँ तो आप देखेंगे हमारे पास सारी सीट्स यहाँ पे आ गई। अब ये इनपुट है, अगर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे टिक लग रही है। अब हमें अपने लेबल को स्टाइलिंग देनी है एंड इसको सीट्स की तरह करना है। तो अब चलते हैं अपनी सीट्स में और अपनी इन सीट्स को सेट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमारी क्लास है ऑल सीट्स, इसको हम डिस्प्ले कर देंगे grid, grid template columns, repeat ten comma one F R. इसके बाद ग्रिड गैप देते हैं, grid gap fifteen pixel, margin दे देंगे margin sixty pixel and zero, margin top दे देंगे ट्वेंटी पिक्सल एंड पोजीशन कर देंगे रिलेटिव। सेव करते हैं तो आप देखेंगे हमारे पास ये सीट्स कुछ इस तरह से आ रही हैं और अभी हमारे पास ये इनपुट है। अब इसके बाद हमारी आती है सीट, तो हमने लेबल को क्लास दे रखी थी सीट डॉट सीट। अब इसको हम विड्थ दे देंगे ट्वेंटी पिक्सल, हाइट दे देंगे ट्वेंटी पिक्सल, बैकग्राउंड कर देंगे वाइट, बॉर्डर रेडियस लगा देंगे वन पिक्सल।
आउटलाइन कर देंगे one pixel solid R G B one eighty comma one eighty comma one eighty and cursor कर देंगे पॉइंटर। सेव करते हैं तो आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पे ये सीट सब दिखाई दे रही हैं। बट अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हमारे पास ये इनपुट हैं एंड ये हमारे लेबल हैं। तो अभी लेबल पे भी क्लिक करेंगे तो भी हमारे पास ये क्लिक हो रहा है। अब हमें क्या करना है, अपने इनपुट को अगर डिस्प्ले नन कर देंगे तो हमारे इनपुट गायब हो जाएंगे और हम सिर्फ लेबल से काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम ले लेंगे इनपुट, डिस्प्ले कर देंगे नन। सेव करते हैं तो अब हमारे पास हमारे सिर्फ लेबल ही दिखाई दे रहे हैं एंड क्लिक करेंगे अभी कुछ नहीं हो रहा क्योंकि हमने अपनी सीट पे स्टाइलिंग नहीं लगाई, मतलब कि बुक्ड पे स्टाइलिंग लगाई और जब चेक्ड होता है तो उस पर हमारी क्या स्टाइलिंग चेंज होगी वो भी नहीं लगाई। तो अब उन स्टाइलिंग्स को भी लगा देते हैं। यहाँ पे हम ले लेंगे dot all seats input checked plus label. तो इसके बैकग्राउंड को हम कर देंगे four seven A three F F and outline कर देंगे नन। सेव करते हैं तो हमने जिन पे चेक किया था उन पे हमारे पास ब्लू कलर आ गया। अगर हम और पे भी क्लिक करें तो हमारे पास यहाँ पे ब्लू कलर आ रहा है। अब हमने बुक क्लास लगाई थी, अभी हमने बुक क्लास पे स्टाइलिंग नहीं दी तो हमें यहाँ पे बुकड सीट्स नहीं दिखाई दे रही। तो यहाँ पे हम ले लेंगे डॉट सीट डॉट बुकड, इसको हम बैकग्राउंड देते हैं R G B one eighty comma one eighty comma one eighty and outline कर देंगे नन। सेव करते हैं तो आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पे जो बुकड सीट है उन पे ये बुकड आ रही हैं एंड बाकी सीट्स को हम सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अब हमारे पास इतना भी हो चुका है। अब इसके बाद हमारे पास हमारी सीट्स के बाद हम दिखाई देती है हमारी स्क्रीन। तो अपनी स्क्रीन को भी लगा देते हैं यहाँ पे। तो उसके लिए यहाँ पे हम ले लेंगे डॉट सीट्स बिफोर कंटेंट कर देंगे एम्प्टी स्ट्रिंग, पोजीशन कर देंगे एब्सोल्यूट, बॉटम कर देंगे ज़ीरो, लेफ्ट कर देंगे फिफ्टी परसेंट, ट्रांसफॉर्म ट्रांसलेट कर देंगे minus fifty percent comma zero and width कर देंगे थ्री हंड्रेड पिक्सल, हाइट कर देंगे सेवन पिक्सल, बैकग्राउंड लगा देंगे R G B one forty one comma one ninety eight comma two fifty five इसके बाद बॉर्डर रेडियस लगा देंगे zero comma zero comma three pixel three pixel and border top लगा देंगे one pixel, solid R G B one eighty one eighty and one eighty. Save करते हैं तो आप देखेंगे हमारी यहाँ पे स्क्रीन हमें शो हो रही है। अब स्क्रीन के नीचे हम टेक्स्ट शो कर देंगे ऑल आइज़ हेयर प्लीज़, ताकि हमारे यूज़र को पता चल जाए कि हमारी स्क्रीन इधर है एंड यहाँ से सीट्स स्टार्ट होती हैं। तो इसलिए चलते हैं अपने index dot H T M L में और यहाँ पे हम एक डिव लगाएंगे जिसको हम क्लास दे देंगे स्क्रीन टेक्स्ट और इसके अंदर ऐड करते हैं all eyes here please. Save करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे ये टेक्स्ट आ गया। अब इस टेक्स्ट को देते हैं थोड़ी सी स्टाइलिंग, तो स्टाइल्स में हम आ गए हैं और यहाँ पे ऐड करेंगे स्क्रीन टेक्स्ट, इसको हम मार्जिन टॉप दे देंगे ten pixel and font size कर देंगे फोर्टीन पिक्सल। सेव करते हैं तो अब ये टेक्स्ट भी हमारे पास सही से आ रहा है। अब इसके बाद यहाँ पे हमारी शो होंगी डेट्स एंड उसके नीचे टाइमिंग्स। तो उसके लिए चलते हैं अपने index dot H T M L में। अब इस डिव के नीचे हम एक डिव ले लेंगे जिसको हम क्लास दे देंगे टाइमिंग्स एंड इस टाइमिंग्स डिव के अंदर एक और डिव ले लेंगे जिसको हम क्लास दे देंगे डेट्स। इसके बाद यहाँ पे हम ले लेंगे एक इनपुट जिसको हम टाइप दे देंगे रेडियो एंड इसको नेम दे देंगे डेट, आईडी दे देंगे D one date one and first वाले को कर देंगे चेक्ड। अब इसके बाद हम यहाँ पे ले लेंगे एक लेबल, फोर हो गए डी वन एंड इसकी क्लास को हम कर देंगे डेट्स आइटम एंड इस लेबल के अंदर हम यहाँ पे एक डिव लगाएंगे जिसको हम क्लास दे देंगे डे एंड हमारा आज डे है फ्राइडे। इसके बाद हम एक और डिव लेंगे जिसको हम क्लास दे देंगे डेट एंड आज डेट है ट्वेल्व। अब ऐसे ही हम मल्टीपल इनपुट्स लगाएंगे। तो अब इसी को हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे पेस्ट, यहाँ पे कर देंगे डी टू, चेक्ड यहाँ से अब हटा देंगे, four D two and Friday के बाद सैटरडे एंड डेट होगी थर्टीन। अब ऐसे ही इसको कॉपी किया हुआ है हमने, फिर से पेस्ट करते हैं। यहाँ पे डी थ्री चेक्ड को हम हटा देंगे, यहाँ पे कर देंगे डी थ्री, सैटरडे के बाद संडे एंड डेट हो जाएगी फोर्टीन। अब इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं ऐसे ही अब यहाँ पे आईडी हो जाएगी D four four D four Sunday के बाद मंडे एंड डेट हो जाएगी फिफ्टीन। ऐसे ही नेक्स्ट तो डी फोर के बाद डी फाइव एंड यहाँ पे भी डी फाइव, मंडे के बाद ट्यूसडे एंड डेट हो जाएगी सिक्सटीन। ऐसे ही नेक्स्ट और यहाँ पे कर देंगे डी सिक्स, यहाँ पे भी आ जाएगा डी सिक्स एंड ट्यूसडे के बाद वेडनेसडे एंड डेट हो जाएगी सेवनटीन। लास्ट में अब एक और ले लेते हैं हम, यहाँ पे डी सेवन, लेबल में भी डी सेवन, डे हो जाएगा हमारे पास थर्सडे एंड डेट हो जाएगी एटीन। सेव करते हैं तो हमारे पास ये सारी डेट्स आ गई और यहाँ पे डेज भी आ गए। अब इनको देनी है हमें स्टाइलिंग। तो अब चलते हैं अपने styles dot C S S में, स्क्रीन डॉट टेक्स्ट के नीचे यहाँ पे डॉट टाइमिंग्स, इसको हम विड्थ दे देंगे हंड्रेड परसेंट, डिस्प्ले कर देंगे फ्लेक्स, फ्लेक्स डायरेक्शन कर देंगे कॉलम, अलाइन आइटम्स कर देंगे सेंटर एंड मार्जिन टॉप कर देंगे थर्टी पिक्सल। सेव करते हैं। अब यहाँ पे मार्जिन टॉप लग चुका है। अब उसके अंदर टाइमिंग्स के अंदर आती है हमारी सबसे पहले डेट्स। तो डेट्स को स्टाइलिंग देते हैं, डॉट डेट्स, इसको हम विड्थ दे देंगे हंड्रेड परसेंट, डिस्प्ले कर देंगे फ्लेक्स, अलाइन आइटम्स कर देंगे सेंटर, जस्टिफाई कंटेंट कर देंगे स्पेस बिटवीन। सेव करते हैं तो अब हमारी डेट्स ऐसे सेट हो गई हैं। अब हमें अपने डेट्स आइटम को स्टाइलिंग देनी है, तो यहाँ पे डेट्स आइटम, इसको हम विड्थ दे देंगे फिफ्टी पिक्सल, हाइट दे देंगे फिफ्टी पिक्सल, बैकग्राउंड कर देंगे R G B two thirty three, two thirty three, two thirty three, display कर देंगे फ्लेक्स, अलाइन आइटम्स कर देंगे सेंटर, जस्टिफाई कंटेंट कर देंगे सेंटर, फ्लेक्स डायरेक्शन कर देंगे कॉलम एंड पैडिंग लगा देंगे ten pixel and zero, border radius कर देंगे टू पिक्सल एंड कर्सर कर देंगे पॉइंटर। सेव करते हैं तो हमारी ये डेट्स सेट हो चुकी हैं। अब आते हैं हमारे डे, तो डे को भी स्टाइलिंग देते हैं। इसका फॉन्ट साइज चेंज कर देंगे हम, डॉट डे, फॉन्ट साइज़ कर देते हैं ट्वेल्व पिक्सल। सेव करते हैं तो हमारे डे का फॉन्ट साइज़ चेंज हो गया। एंड हमने अपने फर्स्ट डे पे चेक लगा रखा है, तो हमें इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करना है, बट हम इसे चेंज करेंगे अपने टाइमिंग्स के साथ ही। तो चलते हैं अपने इंडेक्स डॉट HTML में, और यहाँ पे इस डिव के बाद हम यहाँ पे एक और डिव ले लेंगे जिसको हम क्लास दे देंगे टाइम्स, और यहाँ पे ले लेंगे एक इनपुट और इसको टाइप दे देंगे रेडियो, नेम कर देंगे इसका टाइम एंड आईडी कर देंगे T one, time one, and first वाले को कर देंगे चेक्ड। अब इसके बाद यहाँ पे ले लेंगे एक लेबल और ये फोर है टी वन एंड इसको हम क्लास दे देंगे टाइम, इसके अंदर हम लिख लेंगे टाइम, तो यहाँ पे लिख लेते हैं इलेवन ओ क्लॉक। अब ऐसे ही हमें और इनपुट चाहिए तो इसी को हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। टी वन की जगह टी टू, यहाँ पे भी टी वन की जगह टी टू, और यहाँ पे टू थर्टी कर देते हैं और इस चेक को हम यहाँ से हटा देंगे। अब इसी को हम कॉपी करते हैं और नीचे पेस्ट करते हैं एक बार फिर से। यहाँ पे कर देते हैं सिक्स ओ क्लॉक, आई डी कर देंगे टी थ्री एंड फोर में भी कर देंगे टी थ्री, यहाँ पे टी फोर, यहाँ पे भी टी फोर एंड यहाँ पे ट्वेंटी वन थर्टी। सेव करते हैं तो हमारे पास ये सारे टाइम्स भी आ गए। अब इनको देते हैं स्टाइलिंग, तो स्टाइल्स में चलते हैं, यहाँ पे डॉट टाइम्स, इसको हम विड्थ दे देंगे हंड्रेड परसेंट, डिस्प्ले कर देंगे फ्लेक्स, लाइन आइटम्स कर देंगे सेंटर, जस्टिफाई कंटेंट कर देंगे space between and margin top दे देंगे टेन पिक्सल। सेव करते हैं तो हमारे टाइम्स भी सही से आ गए। अब सिंगल सिंगल टाइम को भी स्टाइल देते हैं, डॉट टाइम, इसको हम फॉन्ट साइज दे देंगे फोर्टीन पिक्सल, विड्थ कर देंगे फिट कंटेंट, पैडिंग दे देंगे seven pixel and fourteen pixel, background लगा देंगे R G B two thirty three, two thirty three, two thirty three and इसको बॉर्डर रेडियस दे देंगे टू पिक्सल एंड लास्ट में कर्सर कर देंगे पॉइंटर। सेव करते हैं तो इन पे भी हमारे पास स्टाइलिंग लग चुकी है। अब हमें चेक्ड में जो चेक्ड है उनके बैकग्राउंड कलर को चेंज करना है, तो उसके लिए हम यहाँ पे आएंगे डॉट टाइमिंग्स इनपुट चेक्ड, जो हमारे पास चेक्ड होगा, और लेबल उसका बैकग्राउंड हम कर देंगे four seven A three F F and colour कर देंगे वाइट। सेव करते हैं तो आप देखेंगे हमारे पास इनका बैकग्राउंड कलर चेंज हो गया। अगर हम कोई और सेलेक्ट करते हैं तो वो हमारे पास सेलेक्ट हो रहा है। टाइमिंग में भी हमारे पास सेम हो रहा है। अब इसके बाद हमें नीचे शो करना है अपना प्राइस, तो उसके लिए चलेंगे हम अपने HTML में और यहाँ पे एक डिव लेंगे जिसको हम क्लास दे देंगे प्राइस। अब इस डिव के अंदर एक और डिव लेंगे जिसको हम क्लास दे देंगे टोटल, एंड इस टोटल के अंदर एक स्पैन, इसके अंदर एक और स्पैन जिसको हम क्लास दे देंगे काउंट, और इसके अंदर रख देते हैं ज़ीरो। तो ये होंगी हमारी टिकट्स, जितनी हमने टिकट्स बुक की हैं, और यहाँ पे हम लिख देते हैं टिकट्स। अब इसके नीचे हम शो करेंगे अपना प्राइस, तो यहाँ पे हम एक डिव ले लेंगे। अब यहाँ पे हमें लगाना पड़ेगा रूपी का आइकन, तो इसको कॉपी करते हैं हम रूपी के आइकन को और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। अब इसके अंदर एक और डिव लेंगे जिसको हम क्लास दे देंगे अमाउंट, और इस डिव के अंदर लिख देंगे अपनी अमाउंट। ज़ीरो लिखेंगे अभी क्योंकि स्टार्टिंग में ये ज़ीरो होगी। अब यहाँ पे हमारी आ गई टिकट्स, यहाँ पे आ गई हमारी अमाउंट। अब इसके बाद हमें एक बटन लगाना है जो कि होगा बुक बटन, एंड इसको टाइप दे देंगे बटन, एंड इसके अंदर लिख देंगे बुक। सेव करते हैं तो हमारे पास ये बुक बटन भी आ गया। अब इन सबको हमें देनी है स्टाइलिंग, तो चलते हैं अपने styles dot C S S में। यहाँ पे सबसे पहले डॉट प्राइस को स्टाइलिंग देते हैं, पैडिंग दे देंगे ten pixel and twenty pixel, display कर देंगे फ्लेक्स, लाइन आइटम्स कर देंगे सेंटर, जस्टिफाई कंटेंट कर देंगे स्पेस बिटवीन। सेव करते हैं तो हमारे पास टिकट्स इधर आ गई, प्राइस इधर आ गया एंड बुक का बटन इस साइड चला गया। अब हम अपने टोटल को स्टाइलिंग देते हैं। यहाँ पे आएंगे डॉट टोटल, इसको कर देंगे डिस्प्ले फ्लेक्स, फ्लेक्स डायरेक्शन कर देंगे कॉलम, अलाइन आइटम्स कर देंगे फ्लेक्स स्टार्ट, जस्टिफाई कंटेंट कर देंगे सेंटर एंड फॉन्ट साइज़ कर देते हैं 16 पिक्सल एंड फॉन्ट वेट कर देंगे 500। सेव करते हैं। अब नीचे चलते हैं और यहाँ पे डॉट टोटल डिव, इसको हम डिस्प्ले कर देंगे फ्लेक्स एंड गैप कर देंगे 4 पिक्सल। तो हमारे पास रूपी और ज़ीरो एक लाइन में आ गए। अब हम अपने स्पैन को स्टाइलिंग देते हैं, तो यहाँ पे आएंगे डॉट टोटल स्पैन, जो हमारी टिकट्स हैं वो स्पैन में है, तो इनको हम फॉन्ट साइज़ दे देते हैं 11 पिक्सल एंड फॉन्ट वेट कर देंगे 400। सेव करते हैं तो हमारी टिकट्स का साइज़ छोटा हो गया। इसको हम 12 भी कर सकते हैं, तो अब ये सही है। अब रह गया हमारा बटन, जो कि हमारा बुक बटन। तो यहाँ पे ले लेंगे हम प्राइस बटन एंड इसके बैकग्राउंड को कर देंगे आरजीबी, यहाँ पे 60, ग्रीन में भी 60 एंड ब्लू में भी 60। सेव करते हैं तो हम हमारे बटन का कलर हो गया ब्लैक एंड इसके टेक्स्ट कलर को कर देंगे वाइट। फॉन्ट साइज कर देते हैं 14 पिक्सल, पैडिंग दे देंगे 7 pixel and 14 pixel, border radius दे देंगे 2 पिक्सल, आउटलाइन कर देते हैं नन, बॉर्डर भी कर देंगे नन एंड कर्सर कर देते हैं पॉइंटर। सेव करते हैं तो हमारे बुक बटन भी बन चुका है। अब हमारे कंप्लीट हो चुका है। अब जब हम सीट सेलेक्ट कर रहे हैं तो हमारा प्राइस चेंज होना चाहिए और जितनी सीट्स हमने सेलेक्ट की वो यहाँ पे शो होना चाहिए। तो उसके लिए हम चलते हैं अपने JavaScript में। तो उसके लिए हम सेलेक्ट कर लेंगे अपनी सारी टिकट्स, मीन्स अपनी सारी seats. Let tickets equal to seats dot query selector all input. तो हमने अपनी सारी सीट सेलेक्ट कर ली और उसको हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं एज टिकट्स, क्योंकि ये टिकट्स ही हैं। अगर हम इस पर भी क्लिक कर रहे हैं तो हमारी वो एक टिकट हुई। अब यहाँ पे ले लेंगे हम टिकट्स डॉट फॉर ईच, इसके अंदर टिकट एंड यहाँ पे ticket dot add event listener change. तो अगर कोई भी हमारी सिंगल टिकट या सिंगल सीट पे क्लिक करता है तो हमने उस पर इवेंट लिसनर लगा दिया चेंज। अब यहाँ पे हम एक फंक्शन चलाएंगे और इसमें सेलेक्ट कर लेंगे let amount equal to document dot query selector dot amount dot inner H T M L, तो हमारे पास यहाँ पे अमाउंट आ जाएगी। यहाँ पे ज़ीरो है तो अभी इसमें ज़ीरो आ जाएगा। ऐसे ही हम यहाँ पे इसको काउंट को भी सिलेक्ट कर लेंगे जो कि है ज़ीरो ज़ीरो टिकट्स। तो इसको सेलेक्ट करते हैं let count equal to document dot query selector dot count dot inner H T M L. तो अब हमने अपने काउंट को भी सेलेक्ट कर लिया जो कि है ज़ीरो यहाँ पे। अब इनको चेंज कर देते हैं नंबर में, अमाउंट इक्वल टू नंबर, इसके अंदर डाल देंगे अमाउंट, ऐसे ही count equal to number and इसके अंदर डालते हैं काउंट। अब यहाँ पे अगर हमारे किसी भी सीट पे या किसी भी टिकट पे पर्सन क्लिक करता है तो हमारे काउंट में ऐड होना चाहिए वन एंड हमारे प्राइस में ऐड हो जाएगा, अमाउंट में ऐड हो जाएगा टू हंड्रेड। तो उसके लिए यहाँ पे लेते हैं इफ़ टिकट डॉट चेक्ड, अगर किसी ने सेलेक्ट की कोई सीट या टिकट चेक किया उस पर, तो यहाँ पे हम काउंट को कर देंगे प्लस इक्वल टू वन, तो उसमें ऐड हो गया वन एंड अमाउंट में ऐड कर देंगे टू हंड्रेड, तो अमाउंट में ऐड हो गया टू हंड्रेड। एल्स नहीं तो काउंट से हम कर देंगे माइनस वन, तो माइनस इक्वल टू वन। अगर अनचेक करता है कोई पर्सन सीट या टिकट पे तो हमारे पास काउंट हो जाएगा माइनस वन। ऐसे ही अमाउंट को भी हम कर देंगे minus equal to two hundred. तो अब हमारे पास ये भी सेट हो गया। अब हमें इसे शो करना है, तो उसके लिए यहाँ पे document dot query selector dot amount dot inner H T M L कर देंगे हम अमाउंट, तो हमारी अमाउंट चेंज हो जाएगी। ऐसे ही काउंट के लिए document dot query selector dot count dot inner H T M L equal to count. Save करते हैं। अब अगर मैं अपनी सीट पे क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पे काउंट में हो गया वन टिकट्स एंड यहाँ पे रुपीज़ टू हंड्रेड। फिर से नेक्स्ट पे क्लिक किया तो यहाँ पे टू टिकट्स हो गया और प्राइस हमारे पास हो गया फोर हंड्रेड। ऐसे ही अब हम जितनी सीट सेलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग हमारे पास यहाँ पे टिकट्स आएंगी। तो हमने चार सेलेक्ट किए हैं तो हमारे पास यहाँ पे चार टिकट्स आ रही हैं एंड नीचे हमारी अमाउंट एट हंड्रेड आ रही है। अगर मैं अनसेलेक्ट करूँ तो हमारे पास टिकट एक कम हो गई एंड हमारा प्राइस भी कम हो गया। तो अब हमारी ये movie ticket booking यूआई कंप्लीट हो चुकी है using H T M L C S S and JavaScript. अब हम इसे फुल स्क्रीन में देख लेते हैं। तो फुल स्क्रीन में हमारी ऐप कुछ इस तरह से दिखाई दे रही है। यहाँ पर हम टिकट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आ गया टू टिकट्स एंड यहाँ पे आ गया प्राइस फोर हंड्रेड। ऐसे ही हम और टिकट्स भी सिलेक्ट कर सकते हैं और नीचे यहाँ पे फाइव टिकट्स आ गया, फाइव टिकट सिलेक्टेड हैं और उसका प्राइस आ गया थाउजेंड रुपीज़। और अगर अनसेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे टिकट्स कम हो जाएंगी एंड प्राइस भी कम हो जाएगा। फोर टिकट्स एंड प्राइस हो गया एट हंड्रेड। तो हमारी ये movie ticket booking UI complete हो चुकी है using H T M L C S S and JavaScript. And इसका कंप्लीट कोड आपको इस गिटहब रेपो मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो के एंड तक आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपकी कोई सजेशन है तो नीचे कमेंट कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.